नमस्ते दोस्तो, आज हम ओरियो कपकेक्स बनाएंगे, इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये जट से बन जाते हैं, आइए इसे बनाना हम शुरू करते हैं, मिक्सिंग जार में एक पैकेट ओरियो बिस्किट ले लेना है, मैं इसे क्रीम के साथ ही पीस रही हूँ, साथ ही एक टीबल स्पून शक्कर डाल देनी है और इसे अच्छे से पाउडर बना लेना है इसे हम एक बोल में ट्रांसफर कर लेंगे 80 ml जितना मैंने दूद डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला लेंगे थोड़ा सा दूद और डाल रहे हैं दो टेबल स्पून जितना डाला है और इसे अच्छे से मिला के 5-7 मिनिट तक के लिए छोड़ देंगे इसमें डालेंगे 140 टीएसपी इनो सोडा इस ब्लू पैकेट है और इसे अच्छे से मिला लेंगे मैं इसे अवन में बनाने जा रही हूँ तो मैंने पेपर कप्स इसमें लगा लिए हैं एक एक चमच मैं इसके अंदर डाल दूँगी और अवन को प्री हीट करने के लिए रख दिया था 180 डिग्रेस पर हम इसे 10 मिनिट के लिए बेक कर लेंगे बैटर के उपर मैंने थोड़े चौको चिप्स डाले हैं ये टोटली आप्शनल है दोस्तों अगर आपको नहीं डालना है तो आप इसे अवोईड कर लीजिएगा अगर आप कड़ाई में कर रहे हैं तो इसे 15 मिनिट लगेंगे स्लो फ्लेम पर इसे 15 मिनिट के लिए पका लेना है कपकेक्स अच्छे से फूल के तैयार है दोस्तों इसे हम पूरी तरह से थंडा होने देंगे उसी के बाद हम इसे खाएंगे आप इसके ऊपर विप क्रीम वाला डेकोरेशन भी कर सकते हैं ये मैंने चॉकलेट मूज डेकोरेट किया है तो आप इसे ज़रूर ट्राइ करिएगा और मुझे बताएगा आपकी ये रेसिपी कैसी बनी है अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूनना बबाई